हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत की परातन गाथाएं और महान संतों की वाणी, सब्स्क्राइब करें, तिलक गथाएं और हाँ, तीन दिन के बाद फिर से इन्हें चेक अप के लिए आए, डॉक्टर साहब, मैं फिर से देख तो सकूंगा ना, अभी नहीं, इसके लिए पूरा इलाज करना पड़ेगा, इलाज करना पड़ेगा, पूरे इलाज के लिए कितने पैसे लगेंगे डॉक्टर साहब, दो सौ रुपे लगेंगे, मैं इंतिसाम करूंगी डॉक्टर साहब, कैसे भी इंतिसाम करूंगी, मनीशा जी, आँ, शाम संदर घर में है, शाम संदर, अरे हाँ, शाम संदर जी और निर्मला दोनों बाहर गये हैं, दस पंद्रा दिन के लिए, क्यों, कुछ काम था, दामा अच्छे, दो सौ रुपे की बहुत जरूरत थे, अच्छा, तो आपने सोचा होगा, शाम संदर जी खैरात बांट रहे हैं, और आप, देविका जी, मनीशा जी, छोटे लोग, उची आवाज में नहीं, नीची आवाज में बोलते हैं, आप पर कोई महरबानी करें, और वो मुझे दो सो रुपे के सक जरूरत है, जरूरत है तो जाए, बैठिए सड़पर और भीक मांगिए, देविका जी, ओ हो, आई बावा मा अगो, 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 मा stick वे ताझी मन अखकचच बाँ वे ताझी अखकचचा! वे ताझी वे ताझी अचानक अचानक इतनी तेज हुआ लगता है आसपास कहीं तुफान आया है मेरे भायसाब ठीक नहीं है निर्मला? मेरे भायसाब ठीक नहीं है आप ऐसा क्यों सोचते हैं देखिए यह आपका वहम भी तो हो सकता है कुदरत हमेशा अच्छे बुरे का संकीत देती है इंसान को से समझना चाहिए शिशा टूट गया यह यह मुझे ढरा रहा है कहीं मेरे मेरे भायसाबर परजैजी तो यह सब मेरी वजह से हो रहा है पैसो की लालच में अपनी मा समान परजैजी का और भायसाब का गुनेगार बन गया हूँ कि अपने मेरे भायसाब को कई बार दर्शन दिये हैं और मुझे भी आपका साक्षातकार हो है बाबा मेरी आप से प्रार्थना है कि आप मेरे भायसाब की रक्षा कीजिएगा गुनेगार मैं हूँ बाबा जो भी सजा देना है वह आप मुझे दे दीजिए लेकिन मेरे, बाइसाब की रक्षा किजिए बाबा, पिता जीज, क्या हो आपको? पिता जी क्या हुआ उठिए ना उठिए पिता जी मदद करो पिता जी उठिए जिंदगी में कितने उतार चड़ाओ आते हैं बहुत से आधी तूफानों का मुकाबला करना पड़ता है इंसान को अपनी जिंदगी में वक्त इंसान की शद्धा और मालिक पर विश्वास को डगमगा देता है बुरे से बुरे हालात में भी जिसका विश्वास जिसकी शद्धा मालिक पर से नहीं डूलती वही सच्चा भक्त है उसी पर मालिक की कृपा होती है आँके खोलिए ने में में खाऊं हो आँके खोलिए अब लोग कौन है आप-लोग ये क्या बोल रहे हैं आप मैं मनिशा आपके बतनी मैं आपका बेटा पिताजी राजिंदर निश्वास रजिंदर, मेरी पत्नी, मेरा बेटा, ये क्या हो गया? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है. ये क्या कह रहे हैं आप? मेरी आगों के सामने अंधेरा, अंधेरा ही अंधेरा चागया है. मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है. मरीσα, मरीσα, झाय जिनतर. मेँ, मेँ अुऴ, मेँ अुऴ… बजित घेश… बजच जिनका इनलें लए, मेँ, मेँ जवी जिनतर. मेँ अ- whackald मेँ आव जूऴ, बजित घेश और भी ताजी… मेँ उनलें स, मेँ जिनका कुझ जुथ कर दो कर दो कर दोटस कर दो. कर दो कर दो हो दो गोड़ हो और सक दो को दो होती है. यह साबुदानिय की पोटली थंडे पारी में टुबो टुबो के आग पे लगाने से भी फाइदा नहीं हो रहा है कोई फाइदा नहीं हो रहा है मेरी आग की रोशनी वापस नहीं आरी है मैंना हो गया मैंने जे कुछ ने खाएगा दोजी क्यों उठकर चलने लगे आप मनिश्या रजेंदर मनिश्या क्या मैं क्या मैं सच्व चंड्रा हो गया हूँ क्यों ऐसी बाते करते हैं हम बड़े से बड़े आंक के डॉक्टर को दिखाएंगे अब फिर से देखने लग जाएंगे मुझे एक बार बाबा के पास ले चलो मुझे ऐक बार बाबा के पास ले चलो और तुम मुझे देख सकते हो रामलाल बाबा बाबा कहा है बाबा बाबा कहा है आप अपने दिल में झाको रामलाल मैं वहां हूँ मुझे कहीं ढूनने की जरूरत नहीं है मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ बाबा बाबा इसलिए डॉक्टर साब आपने कुछ बताया नहीं डॉक्टर साब एक बार एक बार बाबा कुछ देखना चाहता हूं डॉक्टर साब बैठिये शिर्फ एक बार मैं मैं सिर्फ एक बार बाबा को देखना चाहता हूं सिर्फ एक बार जो दिल से मालिक की भक्ती करता है मालिक के दर्शन करना चाहता है मालिक उसे कभी निराश नहीं करता ऐसे भक्तों का और भगवान का साक्षातकार होकर ही रहता है डॉक्टर साहब आप कुछ बोलते क्यों नहीं देखिए रामलाल जी की आखों को अंदर से चोट मोची है मैंने यह दवाईयां लिग दी हर दो दो घंटों के बाद दो दो बून उनकी आखों में डालते रहना और हाँ तीन दिन के बाद फिर से इन्हें चेकप के लिए ले आएए डॉक्टर साहब मैं फ्यरसे देख तो सकूंगा ना अभी नहीं इसके लिए पूरा इलाज करना पड़ेगा कurun कि उलाई करना पड़ेगा पूरे लाइज केली कितने पैसे लगेंगे डॉक्टर साफ दो सौ रुपे लगेंगे मैं इंतिसाम करूंगी डॉक्टर साहब किसे भी इंतिसाम करूंगी एक दूसरे के सच्चे और अच्छे मित्र हैं क्योंकि दोनों के सुख, दुख, एक होते हैं दोनों एक दूसरे के लिए जीते हैं ऐसी मित्रता और भला कहां मिल सकती है जब दोनों में से किसी एक को ठोकर पहुँशती है तो दूसरे को दर्ध होता और जब एक को खुशी होती है है तो दूसरे को आनंद होता है कहां है ऐसी मित्रता ऐसा पवित्र रिष्टा कि मालिक को भी खुशी देता है कि सबका मालेक कि एक क्या सोच रहे हैं आप कि लेजिए चाहिए बीजिए कि सोचता हूं कि सोचकर में क्या होगा कि कुछ नहीं कि मेरे सामने तो आप अंधेरा है लेगे Boy मेरे भर के लिए अब मैं कभी नहीं थे पाओगा मरीशा कि भाबा को भी नहीं देख कौँगा क्यों नहीं देख पाएंगे जरूर देख पाएंगे मां जुट बोल रही हो पिल आज accounts के लिए हमारे पास 200 रुपे ऌहा संदे आ चुप कर कि जया कि बाहर क्योू में हाँ क्यों बुट्चे को डाच रही हो हुल इस इसकी क्या गल्ती है मनिश्या और प्च्चा भी हुँ और सच्चा भी हुँ जब मां के पाँ स्कूल के खेलों के लिए मुझे देने के लिए दो रुपाय नहीं है तो आपके इलाज के लिए 200 रुपे कहां से आएंगे पिता जी मुझे माफ कर दो मा मुझसे गलती हो गई गलती चाहे जिसके भी हो हमें इसे ठीक करना होगा चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े मनीशा जी आप शामसंदर घर में हैं शामसंदर अरे हां शामसंदर जी और निर्मला दोनों बाहर गए हैं दस पंद्रा दिन के लिए क्यों कुछ काम था दामाची से वो मुझे 200 रुपए की बहुत जरूरत थे अच्छा तो आपने सोचा होगा शामसंदर जी खैरात बांट रहे हैं और आप देविका जी मनीशा जी छोटे लोग उची आवाज में नहीं नीची आवाज में बोलते हैं आप पर कोई महरबानी करें और आपका गुस्सा भी सहें वह वो मुझे 200 रुपए के सक्त जरूरत है जरूरत है तो जाएए बैठिये सड़पर और भीक मांगिए देविका जी ओहो फिर गुस्सा आगए गुस्सा मुझे भी आया था उस दिन जिस दिन आपने मेरी बेटी निर्मला को थपड़ मारा था और मेरे दमाज जी के मुझ पर कानुनी कांगजाद फेक कर उनका अपमान किया था आज से तुम राजेंदर साइकल्स के आदे हिसे के मालिक हो गए हो यह लो कि अब तब तो आपने उन दोनों के साथ रिष्टा ही तोड़ लिया था और अब कि अब मेरे पते के आँखों के इलाज के लिए मुझे दो सो रुपए चाहिए मैं आपके आगे हार चोड़ते हूं कि आपके प्यार पकड़ते हूं मुझे दो सो रुपए दे दीजिए जिन्दगे भर दासे बनकर आपके सेवा करूंगी कि दो सो रुपए से मैं तुम्हें खरीद लेती लेकिन क्या करूं शाम संदर जी बोलकर गए हैं कि रामलाल जी और मनीशा के साथ कभी संबदे नहीं रखना और अगर वो आए तो उन दोनों को लात मार कर यहां से भगा देना हूं कि इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी है कि मैं खोद ने चली जाती हूं कर दोरी कोई। खिलोना ले लो खिलोना अच्छा खिलोना क्या कहा जॉक्टर ने कुछ नहीं बस अच्छे से खाया पिया करो और आराम करो और कुछ नहीं अरे तीसरा महिना तो अभी लगा है तुम्हें वो सब छुड़ी सासुमा और यह बताईए क्या प्रजाय जी यहां पर आई थी मनिशा जी यहां नहीं तो अरे अगर मनिशा भाबी यहां आती तो क्या माँ उन्हें रोके नहीं रखती हां तुम्हारे वापस आने तक तो मैं उन्हें रोक कर ही रखती न तो फिर वो कौन थी जो हू बहू प्रजाय ज जैसे थी और अभी अभी हमारे घर से बाहर निकल कर गई हैं लोग इतने निदरीत कैसे हो सकते हैं कैसे तोड़ सकते हैं वो रिष्टे स्वार्थ से अंधे लोग दूसरों की भावडाओं से कैसे खेल सकते हैं जो अपने रिष्टेदार को ठुकराते हैं नफरत उन्हें इंसान से जानवर बना देती हैं कब सीखेंगे वो नीच लोग की दो मीठे शब्द दुख्यारों के दुख काम कर देते हैं पशुता छोड़ कर कब वो दूसरों के जख्वों पर मरहम लगाना सीखेंगे कब जानेंगे मा और बेटे के बीच में दीवार नहीं खड़ी करनी चाहिए हम सभी इश्वर के अंश हैं लोग जानते हैं फिर भी उन्हें दूसरे इंसान में इश्वर नजर नहीं आता ऐसे लोग इंसानियत के दुश्मन हैं जो दूसरों को दुखी देखकर खुश हों जो दूसरों को रोते देखकर मुस्कुराएं दूसरों के जख्वों पर जो नमक छड़के ऐसे लोगों को क्या कहा जाएं आज शामा ऐसे लोगों को उनके किये की सजा भुगतती पड़ती है मालिक उन्हें कभी माफ नहीं करेगा कभी नहीं सबका मालिक मालिक मुझे दो सुरु पे देदो! मुझे दो सुरु पे देदो! मुझे दो सुरु पे देदो! मुझे मेरे पतिके हिलाज के लिए दो सुरु पे चाहिए! मुझे दो सुरु पे देदो! तुम लग किसी के बास में दया नहीं है क्या कोई मुझे दो सुर्पे नहीं दे सकता क्या कोई मेरे पती को अंदा होने से नहीं बजा सकता क्या किसी के मन में वे इतनी दया नहीं कोई मुझे दो सुर्पे नहीं देगा कोई इतना दया लू नहीं दो सुर्पे दे दो यहां कोई किसी का नहीं मनिशा बेटी पैसा पास होता है तो दया साथ छोड़कर भाग जाती है कोई नाता कोई रिष्टा बड़ा नहीं है पैसे से पैसा भगवान से भी बड़ा है यहां यही तो कल्यूक की माया है महिमा है असल में पैसा इंसान का दुश्मन है लेकिन इंसान अपने दुश्मन को अपना सबसे बड़ा दोस्त समझता है लेकिन इंसान की यही धारना की पैसा ही सब कुछ है खलत है पैसा सब कुछ नहीं है पैसा ही सब कुछ होता तो हर पैसे वाला सुखी होता तंदुरुस्त होता आनंद मैं होता लेकिन इस संसार में कोई भी सुखी नहीं है तो फिर इनसान पैसों के पीछे इतना क्यों भागता है क्यों पैसों के लिए अपनों से मूँ मोड लेता है क्यों हो दूसरों की आखों में आशू दे कर भी उसका दिल नहीं पसीज़ता इनसान इंसान क्यूं ये भूल जाता है कि भक्ती जगत नरायन की करनी चाहिए नगत नरायन की नहीं जब तक इंसान पैसों की मो माया की भूल भुलईयों में फसा रहेगा उसे पीड़ा से मुक्ति नहीं मिलेगी पैसा साधन है सुख हासिल करने का लेकिन पैसा कभी सुख नहीं है असली सुख दूसरों को सुख देने में ही मिलता है और सच्चा सुख प्रभु भक्ती में है इसलिए मालिक को तिन रात याद करो और जनम मरंड के चक्त्र से मुक्त हो जाओ सबका मालिक एक अरे वीकों यहां क्यों खड़े हो अभी तक दफ्तर किनों पहुंचे क्या हुआ कि घर में सब कुशल तो है ना मेरा परिवार तो कुशल से है मालिक लेकिन जिनकी बद्वलत मेरा परिवार कुशल से है उनका खुद का परिवार कुशल से नहीं है है किन की बात कर रहे हो तुम राम लाल जी की क्या कि क्या कि क्या हूं मिरो मेरे भाio को क्यों मेरा इसाब को širo. अभी अभी ये अभरे बाजार में उनकी पनी रोते रोते चिला रहे थी कोई तो सो रुपे देगा हमें अपने पती की आखों का इलाज करवाना है नहीं तो नहीं तो उनके पती अंध्य हो जाएंगे चली गई जिनके दर्वासे से कभी कोई खाली हाथ नहीं लोटा आज वो खुद हाथ फैला फैला कर मांग रहे थी और आख मुझे अपने आप से नफरत होने लगी है मालिक है अजय किस काम किये मेरी जिंदगी जो में रामलाल जी के लिए काम नहीं आ सकता है कि अधाय मेरी परजाय जी किधर गई किधर गई मेरे परजाय जी बोलो परजय जी परजय जी परजय जी परजय जी परजय जी अभी अब यहान बरें बाजार में उनकी पत्रीं रोतें चला रहेजी कोई तो सो रुपे देगा है माँखे की आखो का इलाज करवाना है नहीं तो नहीं तो उनका पती अंधे हो जाएंगे मुझे माफ कर दिजे बाई साफ मुझे माफ कर दिजे परजाए जी मुझे बाफ कर दिजे है मां पिता जी मां आ गई आप अरे क्या कर रहें आप ऐसे भी क्या जल्दी है गिर जाते तो गिरतक ऐसे तुम जो हो समालने वाली तुम इस अंधे की आखे मों मनीशा नहीं नहीं मां को अब आपके आखे बनने के कोई जरूत नहीं अब आप खुद देख सकेंगे मां आपके इलाज के लिए 200 रुपे मांगने गई थे चाचु से तब तो मैं अपने बाबा को देख सक मुझे मालूम था मैं मैं अच्छी तरह जानता था मुरीशा शाम सुन्दर 200 रुपे जरूर पे देगा अरे वो मेरे भाई जैसा पुरा भाई तो है लेकिन मुरीशा तुम्हें वहां आने जाने में तकलीव जरूर होई होगी क्या तकलीव है शाम सुन्दर का घर है ये कितनी दूर सच कहूं तो मैं ठक गई थी लेकिन उसके दर्वाजे पर कदम रखते ही मेरी सारी ठकान दूर हो गए वो मुझे 200 रुपे के सक जरूरत है जरूरत है तो चाहिए बैठी सड़क पर और भीग मांगिए बड़ा मान दिया उन लोगों ने मुझे शाम सुन्दर तो बार-बार आपके लिए ही पूछ रहा था कह रहा था भाई साब क्यों घर छोड़कर चले गए और कहने लगा देशा कंपनी हमारे नाम हो गई हो ले मेरा शाम सुन्दर दिल का बुरा नहीं है फिर क्या हुआ मां मुझे शर्बत पिलाया निर्बला वहू और उसके माने बड़े प्यार से मुझे खाना के लाया कि आपके पैर पकड़ती हूं मुझे 200 रुपए देजिए जंदगे भर दास से बंगर आपके सेवा करूंगी आते वक्त राजंदर के लिए कपड़े दिये हम दोनों के लिए भी कीमती तौफे दिये और मेरे बार-बार मना करने के बाद भी का 200 रुपए की जगा 2000 रुपए मेरे हां फें रखती है लेकिन मां चाचु की दिव इसारी चीदे कहा है तुम्हारे हातों खाली है राम लाण जह नए गया बावा कि रामलाल तुम्हारे दिल को ठेश ना लगे इसलिए तुम्हारी पत्मी ने तुमसे जूट पोला अपमान हुआ है रामदाल कि बदीशा कि कि शाम सुन्दर ने तुम्हारा अपमान किया कि शाम सुन्दर ने हमारे साथ सारे रिष्टे तोड़ लिए कि मुझे माफ कर दो कि मैं आपके इलाज के लिए दोसे रुपे नहीं ला सकी कि मुझे, कि बवल कर दोसेप कि मुझे है रहाओ कर खяти के वाओ कि मला यह